blending mode में आज नेक्स्ट क्लास जो होगी color burn और Linear burn के ऊपर, और मैं जो आज प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहा हूँ वो यूज़ कर रहा हूँ फोटोशॉप। समझाना वहाँ पे ईजी होगा, प्रीमियर में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, इसलिए कॉन्सेप्ट सेम ही है blending modes का। तो आज मैं आपको बताऊंगा color burn और linear burn. Linear burn, linear, linear मतलब कोई चीज़ नॉन linear भी है तभी शायद linear हो, पॉसिबिलिटी है। जैसे प्रीमियर में एच एस एल सेकेंडरी था तो मतलब कुछ प्राइमरी भी था। सेम यहाँ पे linear अगर कोई चीज़ है तो मतलब कुछ चीज़ नॉन linear भी तो है। हाँ है, चलिए बताता हूँ। देखिए, इसको समझाने के लिए मैंने दो ग्रेडियंट लिए हुए हैं, एक ये ग्रेडियंट है, एक ये ग्रेडियंट है। ये ग्रेडियंट क्या है, वो ये जो आप देख रहे हो, और ये ग्रेडियंट क्या है, ये जो आप ऐसा, इसको मैंने बस 90 डिग्री रोटेट किया हुआ है। आ, मैं इसका पहले blending mode कर देता हूँ डार्कन। डार्कन किया तो ऑब्वियसली इसके अंदर जहाँ जहाँ पर ज़्यादा डार्कनेस है वो दिख रहा है, और इसमें जहाँ जहाँ डार्कनेस है वो दिख रहा है। ठीक है, डार्कन के बाद मैं आया मल्टीप्लाई पे। मल्टीप्लाई में क्या होता है, ऊपर वाली लेयर में जहाँ जहाँ पर जैसे जैसे आप डार्कनेस से ब्राइटनेस की तरफ जा रहे हो, उसका मतलब आप ओपेक से ओपेसिटी की तरफ जा रहे हो, वाइट्स पूरा ट्रांसपेरेंट होता चला जाता है उसके अंदर। बात आई color burn की। Color burn ने ये क्या किया भाई, दोनों को एक साथ समझाता हूँ। ये है color burn, ये है linear burn. Color burn, linear burn. <laughs> नहीं समझ में आया, समझाता हूँ। देखो, जब मैंने ये blending mode समझने स्टार्ट किया था ना, मेरा दिमाग की तही हो गई थी, क्योंकि देखो मैं हूँ इंजीनियर और मुझे क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा होती है। मैं इसके अंदर घुस गया था कि ये लोग ये काम कैसे करते हैं, मुझे इन, इनकी कैलकुलेशंस तक पता है, पर मैं नहीं चाहता कि आप फालतू वहाँ घुसो। आपको ये पता होना चाहिए कि color burn से आप क्या कर सकते हो, color burn एक्चुअली करता क्या है और color burn को आप कहाँ यूज़ करना चाहिए। देखिए, linear burn तो आप शायद ही कभी यूज़ करो, शायद ही शायद ही कभी यूज़ करोगे। Color burn फिर भी यूज़ कर सकते हो। Linear burn मतलब वो linear काम कर रहा है, और color burn मैं, मैं बोलता हूँ वो करता है काम नॉन linear. समझाता हूँ कैसे। देखिए, अगर आपने मेरी premiere pro की क्लास देखी हो टोनल रेंज वाली, जिसमें मैंने डायनामिक रेंज वाली, जिसमें आपको मैंने टोन्स बताए थे, whites, highlights, mid tones, shadows, blacks या डार्क्स। डार्कन ग्रुप, पूरा डार्कन ग्रुप ब्लैक्स को टच भी नहीं करता है। क्यों टच करता है? उसको भी टच करता है, पर जब एक्चुअली वो उसका काम ही डार्क करना है तो जो कम्प्लीटली डार्क है उसको और क्या डार्क करेगा। तो हमको, हमको ऐसा लगता है कि उस पर वो कुछ काम ही नहीं कर रहा, पर एक्चुअली उसको भी और क्या डार्क करेगा, वो डार्क नहीं करता है। ठीक है, डार्कन ग्रुप डार्क करता है।
बात आई वाइट्स की और जो बीच के टोन्स हैं। color burn क्या करता है भैया, हिले मत। color burn क्या करता है, डार्क्स को टच नहीं करता, ऑब्वियसली डार्कन ग्रुप है, और जो वाइट्स हैं उनको भी टच नहीं करता। color burn कहता है कि भाई जो मैं बीच वाले चीज़ें हैं ना उनको पकड़ूंगा बस ना, इसलिए color burn ना डार्क्स को टच करता है ना वाइट्स को टच करता है। दिखाता हूँ, देखिए इन दोनों लेयर के बीच में मैंने एक इमेज ली हुई है, एक कैनवास है जिसके ऊपर मैंने ब्लैक स्पॉट और वाइट स्पॉट लगाया हुआ है। अगर मैं इन दोनों को ऑन कर दूं तो देखिए उसने वाइट को टच भी नहीं किया, white same as it is है। वहीं अगर ये डार्कन होता तो उसने वाइट को डार्क कर दिया, मल्टीप्लाई होता तो उसने सॉरी इसका डार्कन जो डार्क है वो सॉरी जो डार्क है उसको शो किया, ठीक है। मल्टीप्लाई होता तो मैंने बताया था वाइटनेस को वो ट्रांसपेरेंट करता, तो ब्लैक को उसने ब्लैक ही छोड़ दिया। डार्क color burn क्या कर रहा है देखिए, अभी इसने क्या किया है, मैंने color burn यूज़ किया तो देखिए उसने ब्लैक्स और वाइट्स को टच भी नहीं किया, ब्लैक और वाइट वैसे ही है, सेम एज इट इज़ है, ब्लैक और वाइट को उसने टच नहीं किया, क्योंकि color burn एक्चुअली सिर्फ शेडोज, मिड टोन्स और हाईलाइट्स पे काम करता है। और अगर ये linear burn होता तो linear burn वाइट्स को नहीं छोड़ता, ब्लैक्स को अनटच रखता है पर वाइट्स को वो नहीं छोड़ता। वाइट्स पे भी कुछ ना कुछ काम तो करूंगा भाई मैं। देखो जैसे जैसे मैं नीचे लेके जा रहा हूँ वो डार्क होता जा रहा है, ऊपर लेके जा रहा हूँ ब्राइट होता जा रहा है। Linear burn एक्चुअली वाइट्स को भी डार्क करता है। देखिए पहले ये वाइट था, अभी कुछ ग्रेइश हो गया है, ठीक है। अब समझाता हूँ एक बार फेस टू फेस। ऊपर वालों को छोड़ दो, color burn की बात कर रहा हूँ, वाइट को छोड़ दो, डार्क को छोड़ दो। आई बात शेडोज की, colour burn, colour burn non linear है। color burn, ये color burn एक्चुअली ब्लैक करता है कलर ऐड करके, इसलिए इसको color burn कहा जाता है। किसी भी पिक्सल को आप बोलोगे ना कि वो बर्निंग हो रही है, इसका मतलब उसमें और कलर ऐड कर रहे हो। कोई भी पिक्सल बर्न तब होता है जब उसकी वैल्यू मैक्सिमम हो चुकी हो या फिर 255 हो चुकी हो उस कलर की वैल्यू, तो वो बर्न हो जाता है, उसको कहा जाता है बर्निंग हो गई है। तो एक्चुअली कलर ऐड किया जाता है शेडोज़ के अंदर, जो वो कलर ऐड करेगा बहुत ज़्यादा ऐड करेगा, बहुत ज़्यादा ऐड करेगा, मतलब उनको बहुत ज़्यादा डार्क करेगा, शेडोज़ को बहुत ज़्यादा डार्क करेगा, ऑलमोस्ट ब्लैक ही कर देगा। मिड टोन्स को भी डार्क करेगा पर थोड़ा कम डार्क करेगा, और हाईलाइट्स को और कम डार्क करेगा। इसकी वजह से यहाँ पर आपको ऐसा इफेक्ट दिखता है कि ये देखिए जितने भी शेडोज़ हैं, यहाँ पे शेडोज़ थे, उसने दोनों का जो कंबाइन कॉम्बिनेशन उनको ब्लैक कर दिया, और मिड टोन्स को थोड़ा सा, थोड़ा सा जो मिड टोन्स है ये वाली, शेडोज़ को ब्लैक कर दिया, मिड टोन्स को थोड़ा कम ब्लैक किया और जो ब्राइट जो हाईलाइट्स थे उनको थोड़ा सा और कम ब्लैक किया है। वो आपको यहाँ से समझ नहीं आएगा, वो मैं आपको यहाँ से समझाऊंगा, ठीक है। पहले आप ये देख लो, शेडोज़ को बहुत ज़्यादा डार्क करेगा, ऑलमोस्ट ब्लैक कर देगा, मिड टोन्स को थोड़ा सा कम ब्लैक करेगा और हाईलाइट्स को और कम ब्लैक करेगा। ब्लैक तो तीनों को ही कर रहा है, पर शेडोज़ में इफेक्ट ज़्यादा लगा रहा है, मिड टोन्स में इफेक्ट कम लगा रहा है और हाईलाइट्स में इफेक्ट और कम लगा रहा है। नॉन लीनियरली काम कर रहा है, नॉन लीनियरली काम कर रहा है। वाइट्स पे तो ऑलमोस्ट लगा ही नहीं रहा है, इसलिए वाइट्स को वो टच नहीं करता। यहाँ बहुत ज़्यादा शेडोज़ में बहुत ज़्यादा, मिड टोन्स में कम ब्लैक किया, हाईलाइट्स में और कम ब्लैक किया, वाइट्स को तो ब्लैक ही नहीं किया। नॉन लीनियरली बढ़ता है वो नीचे से ऊपर। समझ में आया आपको? Linear burn क्या करता है, जितना इफेक्ट उसने शेडोज़ में डार्क करने में किया है, सेम अमाउंट ऑफ इफेक्ट वो आपके मिड टोन्स में लगाएगा, सेम अमाउंट ऑफ डार्कनेस वो आपकी हाईलाइट्स में लगाएगा। वो लीनियरली काम करता है, डार्क तो करता है पर जितना अमाउंट परसेंटेज उसने शेडोज़ को ब्लैक करने में किया उतना सेम अमाउंट वो मिड टोन्स पे काम करेगा, सेम अमाउंट वो आपके हाईलाइट्स में काम करेगा, और सेम जो आपका वाइट्स है उनको उन उनको भी वो डार्क सेम अमाउंट में डार्क करता है। इसलिए वो उसको कहा जाता है linear burn. वो बर्निंग कर रहा है पर लीनियरली, कलर ऐड करके, कलर ऐड करके। Color burn कलर ऐड करता है पर non linearly, non linearly add करता है। शायद समझ में आया होगा आप लोगों को। डार्कन ग्रुप में हो तो ऑब्वियसली डार्क करोगे, करोगे करोगे। Colour burn non linearly colour add करता है, शेडोज में बहुत ज़्यादा, मिड टोन्स में। मैं बार बार इसको रिपीट इसलिए कर रहा हूँ कि आप लोगों के वो समझ में आए। शेडोज़ में बहुत ज़्यादा, मिड टोन्स में थोड़ा सा कम, हाईलाइट्स में बहुत कम, और वाइट्स को तो ऑलमोस्ट करता ही नहीं है। Linear burn जितना उसने शेडोज़ को पे इफेक्ट डाला डार्क करने में, सेम इफेक्ट वो सेम उतना अमाउंट ऑफ परसेंटेज वो मिड टोन्स में लगाता है, सेम अमाउंट ऑफ परसेंटेज वो हाईलाइट्स में लगाता है, सेम अमाउंट ऑफ परसेंटेज वो वाइट्स में लगाता है। इसलिए वाइट्स में भी आपको Linear Burn में इफेक्ट दिखता है। देखा जाए तो color burn पूरी इमेज के ऊपर, चाहे वो ब्लैक हो चाहे वो वाइट हो, सब पे काम करता है। पर ब्लैक को कितना ब्लैक करेगा भैया? ब्लैक तो पहले से ही ब्लैक है, उसको थोड़ा ब्लैक कर सकता है, वो वो ब्लैक ही रहेगा। शेडोज़ को और ब्लैक करेगा, मिड टोन्स को कम ब्लैक करेगा, हाईलाइट्स को और कम ब्लैक करेगा, वाइट्स को टच ही नहीं कर रहा हूँ। तो इसलिए color burn में आपको दिख रहा है कि वो ना वो ब्लैक पे कोई इफेक्ट डाल रहा है, जबकि ब्लैक पे वो इफेक्ट डालता है, पर ब्लैक तो पहले से ही ब्लैक है।
वाइट्स पे ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल, क्योंकि वो नॉन लीनियरली काम कर रहा है ना, नीचे से ऊपर इफेक्ट कम करता जा रहा है, नीचे से ऊपर कलरिंग कम डाल रहा है, तो वाइट्स पे आपको लगेगा ऐसा ऐसा दिखेगा कि कोई इफेक्ट ही नहीं आ रहा है। हाँ, इफेक्ट नहीं आ रहा है क्योंकि वो वाइट्स तक तो पहुंचते पहुंचते वो ऑलमोस्ट जीरो डार्कनेस कर देता है। पर linear burn नीचे से लेके ऊपर तक सबको ब्लैक करेगा सेम अमाउंट में, जितना ब्लैक्स को ब्लैक किया, क्योंकि वो तो पहले से ही ब्लैक है, शेडोज़ पे जितना इफेक्ट डाला same effect, same amount of percentage जो भी डार्कनेस करी वो मिड टोन्स में करेगा, सेम अमाउंट ऑफ परसेंटेज वो हाईलाइट्स में करेगा, सेम अमाउंट ऑफ परसेंटेज वो वाइट्स में करेगा। इसलिए वाइट्स आपको linear burn के अंदर थोड़े से आपको डार्क दिखते हैं। देखिए मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मैंने color burn linear burn पे बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा research करी थी। तब मेरे को समझ में आया कि कोई चीज़, देखिए मैं आपको लाइफ में भी बताता हूँ, कोई चीज़ अगर एग्जिस्ट कर रही है ना, उसका कुछ ना कुछ मतलब है। राइट है, उसकी सिग्निफिकेंस, राइट की महत्वता तब तक है जब तक कोई लेफ्ट प्रेजेंट हो। कोई राइट राइट तभी हो सकता है जब लेफ्ट प्रेजेंट होता है। कोई सही तभी हो सकता है कि जब आपको पता हो कि गलत चीज़ क्या है। समझ रहे हो आप? किसी चीज़ को गलत कब बोल सकते हो? जब आपको पता है कि सही चीज़ क्या है। समझ रहे हो? सिंगुलैरिटी इस वर्ड में अभी तक नहीं है। ऊपर नीचे, दाएं बाएं, काला सफ़ेद, ऐसे ही linear तो मेरा माथा ठनका, मतलब कुछ चीज़ नॉन नॉन linear भी होगी, वरना एडोबी इसका नाम linear क्यों देता, कुछ तो है। तब मेरे को, तो मैंने उसको और प्रैक्टिस किया और देखा, तब मैंने जाना इसका मतलब color burn नॉन linear होता है, और color burn ब्लैक्स को ब्लैक्स करता है बहुत ज़्यादा, शेडोज़ को कम, मिड टोन्स को और कम ब्लैक कर रहा है, हाईलाइट्स को और कम ब्लैक कर रहा है, वाइट्स को तो ऑलमोस्ट कर ही नहीं रहा, क्योंकि यहाँ से इफेक्ट लाते लाते मान लो वो थक गया है ऊपर तक, भैया अब काम नहीं कर रहा मैं, अब मेरे से काम नहीं हो रहा। Color burn linear burn क्या करता है भाई, जितना कलर मैं ब्लैक में भर रहा हूँ सेम कलर में शेडोज़ में भरूंगा, सेम कलर में मिड टोन्स में भरूंगा, सेम कलर में हाईलाइट्स में भरूंगा, सेम कलर में वाइट्स में भरूंगा, और भर के उनको डार्क करूंगा। अब रेड पे रेड मारे जा रहे हो तो डार्क होगा ना, यही हो रहा है। ब्रश लिया आपने कोई भी, दीवार पे रेड पे रेड मारे जा रहे हो, मारे जा रहे हो, तो डार्क हो गई ना वो, वो वाला डार्कनेस हो रही है यहाँ पे। देखो बहुत लेमन लैंग्वेज, बहुत सिंपल लैंग्वेज बता रहा हूँ, शायद आप लोगों को समझ में आएगा। अब एक एग्जाम्पल देता हूँ आपको इमेज के साथ, तो और समझ में आएगा। इस इमेज के ऊपर हूँ मैं, ठीक है, और मैंने इस पे से नॉर्मल कर दिया है और इसको मैंने गायब कर रखा है, ठीक है। दोनों इमेज सेम है, कॉपी पेस्ट कर रखी है मैंने। इसको मैंने किया, देखिए इस इमेज के अंदर मुझे कहीं ना कहीं डार्कनेस इधर कहीं है, शेडोज़ कुछ ये हैं, ये कुछ शेडोज़ जैसा लग रहा है और ये मुझे कुछ कुछ मिड टोन्स जैसा लग रहा है ये वाला पार्ट, और ये वाला पार्ट मुझे कुछ कुछ हाइलाइट्स लग रहा है, ये हाइलाइट्स लग रहा है एक्चुअली, ये वाइट्स, ये वाइट है, ये हाइलाइट्स लग रहा है, ये मेरे को मिड टोन्स लग रहा है, ये मुझे शेडोज़ जैसा लग रहा है ये वाला, ठीक है। चलिए अभी इसके ऊपर मैं लगाता हूँ color burn, ये मैंने लगाया color burn. तो देखिए उसने क्या किया, यहाँ पे मैं शेडोज़ बता रहा था ना आपको, देखो शेडोज़ को उसने बहुत ज़्यादा डार्क कर दिया है, और वहीं इसको मैं हटाता हूँ, देखिए यहाँ देखिएगा, वहीं इसने देखिए ये मिड टोन्स थी। मिड टोन्स मैं इसको क्यों कह रहा हूँ, देखिए ना मैं बताता हूँ, देखने में भी लग रही है एक्चुअली वो। आ, ये देखिए यहाँ पर कुछ ब्राइटनेस देखिए ट्वेंटी फाइव परसेंट है, ये देखिए ब्राइटनेस यहाँ पे कुछ ट्वेंटी फाइव परसेंट है, और देखिए शेडोज़ कुछ आ, मैंने आपको बताया था ट्वेंटी फाइव टू फोर्टी या ट्वेंटी टू थर्टी के आसपास रहती है, तो ये शेडोज़ है, कंप्लीटली ब्लैक नहीं है। देखिए इसमें ब्राइटनेस ट्वेंटी सिक्स परसेंट है, तो इसका मतलब डार्कनेस सेवेंटी सिक्स परसेंट है, कंप्लीट डार्क नहीं है। तो मतलब हाँ ये शै-, ये शेडोज़ हैं। ये वाला पार्ट देखते हैं, ये देखिए सिक्सटीज़ के आसपास है, तो कहीं ना कहीं ये मिड टोन्स में आ रहा है। और ये वाला जो पार्ट है ये देखिए सेवेंटीज़ और आपका ये, ये सेवेंटीज़ एट, मतलब कुछ ये, ये हाईलाइट्स का पार्ट है, ठीक है। तो देखिए इसने शेडोज़ को बहुत ज़्यादा डार्क कर दिया है, ये देखिए ऑलमोस्ट ब्लैक ही कर दिया है, है ना। यहाँ पर जो पहले ट्वेंटी सिक्स ब्राइटनेस थी, अब ब्राइटनेस ज़ीरो कर दी है उसने, और यहाँ पर ब्राइटनेस को सिक्सटीज़ के पास थी और इसने थर्टी एट कर दिया, मतलब ट्वेंटी बीस परसेंट के आसपास इसने ब्राइटनेस कम कर दी है, वो डार्कनेस बढ़ा दी है। और यहाँ पे देखिए सिक्सटीज़ को फिफ्टी फाइव में कर, कर दिया है, जो साठ था ब्राइटनेस सत्तर के आसपास था उसको पचपन कर दिया, मतलब इसने इफेक्ट यहाँ बहुत ज़्यादा लगाया है और यहाँ पे थोड़ा कम डार्क किया है और यहाँ पे तो और कम डार्क किया है। यही color burn करता है, color burn एक्चुअली यही करता है, पर ये अजीब सा लग रहा है, मज़ा नहीं आ रहा इसमें। color burn एक स्पेशल blending mode है, एडोबी के कुछ स्पेशल blending mode हैं जो फिलर ओपेसिटी के साथ कुछ अलग-अलग आपको रिजल्ट देते हैं। ओपेसिटी का तो कुछ खास इस पर इफेक्ट पड़ेगा है नहीं, मैं बताऊं, जैसे जैसे आप कर रहे हो आपको ये भी अच्छा लग सकता है, देखिए पर इफेक्ट दिखता है, पर एक्चुअली color burn में फिल का बहुत अच्छा इफेक्ट आता है। अब देखिए मैं इसका फिल कम करता हूँ, ये इमेज हंड्रेड परसेंट वाली इमेज बहुत गंदी लग रही है, पर मैं इसका फिल थोड़ा कम करता हूँ और कम करता हूँ, अभी भी नहीं, मैं चाहता हूँ ये जो, अ, शेडोज़ हैं थोड़ी सी ये ब्राइट रहें। इसको मुझे लगता है फोर्टी नहीं थर्टी और थोड़ा सा कम, कुछ, कुछ यहाँ तक सही है, यहाँ तक सही है। अब देखिए पहले ये, ये था, अब ये हो गया है, ठीक है। मैं इसकी फिल परसेंटेज पूरी कर देता हूँ, भाई लॉक हो गया, सॉरी। <laughs> ठीक है, अभी मैं इसमें लगाता हूँ linear burn. Linear burn देखिए क्या करेगा, बाप रे, और ज़्यादा काला कर दिया उसने। और ज़्यादा काला नहीं किया एक्चुअली, color burn ने क्या किया था, ये इधर मिड टोन्स और ब्राइट्स को थोड़ा कम डार्क किया था इनके शेडोज़ के मुकाबले। पर linear तो क्या कहता है, भाई मैं तो सब पे सेम अमाउंट ऑफ काम करूँगा, इसलिए उसने जितना यहाँ पे डार्क किया उतना ही यहाँ पे डार्क किया, उतना ही यहाँ पे डार्क किया। देखिए, देख रहे हैं, ये और डार्क हो गया, ये और डार्क हो गया है कलर फिल करके। ठीक है, linear burn में भी आप फिल से आप कुछ इफेक्ट ला सकते हो। यार ये अच्छा, ये क्लियर हो जाता है। देखिए फिल के साथ मैनिपुलेट करके आप वो इफेक्ट ला सकते हो। ठीक है, देखिए समझ में आया <laughs> color burn और linear burn. मैं, मैं कोशिश, मैं, मैं चाहूँगा कि आप ये क्लास दोबारा देखना यार, बहुत मेहनत थी मेरी इन दो blending mode को समझने के लिए डीपली। एक ना इंजीनियर होने का ना ये बहुत बड़ा नुकसान है, आप मतलब जब तक मुझे वो समझ नहीं आया कि इसके पीछे कैसे काम हो रहा है, क्या काम हो रहा है, मैं बेचैन था। तो इसलिए मैं अभी इन दोनों को इतना ज़्यादा समझ चुका हूँ। चलिए एक चीज़ और, इसकी एप्लीकेशन आप इसको यूज़ कहाँ करोगे। देखिए डार्कन ग्रुप आप तभी यूज़ करोगे जब आपको कोई भी कंपोजिट है, दो इमेज को ला रही है, दो वीडियोस को ला रहे हैं, उनको डार्क करना है, आपको रिजल्टिंग आउटपुट डार्क देखना है, तो ऑब्वियसली आप डार्कन ग्रुप यूज़ करोगे। <clears throat> पर डार्कन ग्रुप में भी कौन सा blending mode यूज़ किया जाए, ये तो दिक्कत है। डार्कन ग्रुप में मैं आपको बताता हूँ, आप मैक्सिमम आपका 90% काम आपका मल्टीप्लाई से होगा और बाकी 10% आपका color burn. डार्कन तो आप बहुत कम, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल यूज़ करोगे, बहुत नेग्लिजिबल। सारा काम आपका मल्टीप्लाई से हो जाएगा। मल्टीप्लाई एक्चुअली इफेक्ट लाता है, उसको डार्क करता है, जो डार्कनेस होती है उसको आप, जो ब्राइट होता है वो आपका ट्रांसपेरेंट हो जाता है, है ना। तो मल्टीप्लाई आपका यूज़ होगा। और किसी भी फुटेज के अंदर या किसी इमेज के अंदर अगर आपको शेडोज़ को और डार्क करना है, ब्लैक्स और वाइट्स को टच ही नहीं करना है, पर शेडोज जो है उनको थोड़ा सा और डार्क करना है, हाईलाइट्स को इतना टच नहीं करना है, तो आप color burn यूज़ करोगे। Linear burn तो आप यूज़ ना ही करो, क्योंकि linear burn से आप जो कर सकते हो वो सब चीज़ आप color burn से कर सकते हो, तो linear burn तो शायद ही आपका यूज़ होगा, पर color burn आपका तब यूज़ होगा जब आपको शेडोज़ को थोड़ा सा डार्क करना है, थोड़ा सा डार्क करना है। फिल, फिर आप फिल का इसमें फोटोशॉप में तो फिल का आप यूज़ कर सकते हो, पर एक्चुअली <laughs> प्रीमियर में फिल का कुछ ऑप्शन नहीं दिया है, पर कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया। फोटोशॉप में तो आप color burn भूल जाओ, सॉरी प्रीमियर में color burn भूल जाओ, मल्टीप्लाई यूज़ करोगे ज़्यादा से ज़्यादा, पर हाँ फोटोशॉप में आप यूज़ कर सकते हो। एक बार और देखना भाई, मुझे पता है बहुत <laughs> कंफ्यूजिंग क्लास हुई होगी।
मेरे को मन कर रहा है मैं बार बार रिपीट करूँ जिससे आप लोगों के समझ में आ जाए, पर फालतू वीडियो लंबा नहीं करना मुझे, आप वीडियो दोबारा देख लीजिएगा, कुछ भी सवाल हो पूछ लीजिएगा। Color burn नॉन linear और linear burn linear. Darken group के हैं तो डार्क करेंगे, ऑब्वियसली कलर डालते हैं color burn में। Color burn नॉन लीनियरली काम करता है, ब्लैक पे भी काम करता है, शेडोज़ पे भी काम करता है, मिड टोन्स पे भी काम करता है, हाईलाइट्स पे भी काम करता है, वाइट्स पे भी काम करता है, पर नीचे बहुत ज़्यादा काम करता है color burn. जब ऊपर आने लगता है आने लगता है वाइट्स तक थक जाता है, वाइट्स पे तो कुछ काम ही नहीं करता। इसलिए color burn ऐसा लग रहा है कि ब्लैक पे कुछ काम नहीं किया, जबकि ब्लैक पे उसने बहुत ज़्यादा काम किया है। ब्लैक के ऊपर कितना ब्लैक करेगा, वो पहले से ही ब्लैक है, इसलिए उसका उसका वहाँ पे हमको दिखता नहीं। और वाइट्स तक तो वो काम करना ये ऑलमोस्ट थक ही जाता, भूल जाता है। और linear burn जितना भैया मैंने ब्लैक्स पे काम किया है ना, सेम मैं हाईलाइट्स पे काम करूँगा, सेम मैं शेडोज़ पे काम करूँगा, सेम मैं मिड टोन्स पे काम करूँगा, सेम मैं वाइट्स पे काम करूँगा। इसलिए linear burn में आपको वाइट वाइट नहीं दिख रहा था, इसलिए क्योंकि वो लीनियरली काम करता है थ्रू आउट द रेंज, जो भी टोन रेंज है थ्रू आउट द रेंज वो सेम काम करता है। आशा करता हूँ भैया इतना बोला है तो समझ में आया होगा, और समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक बार और देखना, पर इसको क्लियर कर लो, एक दो बार यूज़ करना, एक दो इमेजेस के ऊपर समझ में आ जाएगा। और मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप वीडियोस देखते हो यूट्यूब वगैरह पे, आप देखते होगे कि यार ये बंदे ने तो कितना अच्छा कॉम्पोजिट बनाया है, उसने तुरंत आ, क्या कहते हैं blending mode लगा दिया। नहीं नहीं, उनके थोड़े से कॉन्सेप्ट क्लियर हैं। डार्क करना है तो वो अपने आप डार्कन ग्रुप के अंदर जाएगा, और वो लोग पहले से एक्चुअली वीडियो प्रिपेयर करते हैं, उनको पता होता है कि मैं यहाँ मल्टीप्लाई यूज़ करूँगा। वरना जब फर्स्ट टाइम कोई भी अटेम्प्ट कर रहा होता है वो हिट एंड ट्रायल करता ही है। वो पहले एक बार मल्टीप्लाई लगाएगा, फिर एक बार linear burn लगाएगा, linear burn में ओपेसिटी थोड़ी सी कम करेगा, फिल कम करेगा, हाँ ये इफेक्ट अच्छा आ रहा है, प्रिपरेशन कर ली, फिर वो यूट्यूब पे जाता है। प्लीज़ उनको देख के डिमोटिवेट मत होना, उनको देख के डिमोटिवेट मत होना। हर कोई हिट एंड ट्रायल करता ही है blending modes में, पर उनको इतना पता होता है कि हाँ डार्क करना है तो डार्कन ग्रुप में जाना है, ब्राइट करना है तो लाइटन ग्रुप में जाना है, इतना पता होता है। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आया हो तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट क्लास में blending modes के ऊपर। सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, कमेंट्स में कोई भी सवाल पूछिए, मुझे बहुत मज़ा आता है सवाल से मुझे पूछे पूछे जाते हैं तो। तो चलिए, ओके, बाय बाय। क्लास बहुत लंबी हो गई। <laughs>